आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स, एक लीटर दूध से मक्खन निकालने का तरीका और मक्खन से घी बनाने का तरीका। आप आसान तरीके से घर में घी बना सकते हो, बिल्कुल मार्केट से भी अच्छा, बिल्कुल फ्रेश, और इसे सालों साल तक स्टोर करके रख सकते हो। जब भी कुछ बनाने और खाने का मन करे तो आप इस तरह से घी निकाल के खा सकते हो, आपका घी कभी ख़राब नहीं होगा। तो बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, ये हमने लिया है मलाई, एक हफ्ते का एक लीटर दूध से हमने इस मलाई को निकाल के तैयार किया है। तो अब इसी से हम मक्खन निकालेंगे। तो फ्रेंड, इसके लिए हम लेंगे एक मिक्सी जार। मिक्सी जार के अंदर ये हमने चार टेबल स्पून इसके अंदर ये जो मलाई है हम डाल लेंगे मलाई को। फ्रेंड, अब इसके ऊपर हम लगाएंगे ढक्कन। ढक्कन लगा के कवर करेंगे, मिक्सी जार को चला के अच्छे से ग्राइंडर करेंगे। फिर ढक्कन को खोलेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे पानी। तो हमने पानी डाल लिया है फ्रेंड। फिर ढक्कन को लगा लेंगे, फिर से मिक्सी जार को चला लेंगे। चला के थोड़ा सा पानी डालेंगे, फिर इसे हम इसी तरह से ग्राइंडर कर लेंगे। तो फ्रेंड, देख पा रहे होंगे आप, हमने मिक्सी जार को हटा लिया है मिक्सी से और देख पा रहे होंगे कितना अच्छा सा मक्खन बन के तैयार हो गया है मलाई से। अब कढ़ाई में इसे बाहर निकाल लेते हैं मलाई के मक्खन को। तो इतना सारा देखो हमारा ये मक्खन बन के तैयार हो गया है। तो इस तरह से आप आसान तरीके से मक्खन घर में बना सकते हो मलाई से। ये हमने एक लीटर से हमने इतना सारा मलाई बना के तैयार किया था, उसी से हम आज मक्खन निकाल रहे हैं। तो फ्रेंड, जितना हमारे पास बचा है इसी तरह से और मार के हम मिक्सी जार से ही ग्राइंडर करके निकाल लेंगे सारे मक्खन को। तो इस तरह से आप मक्खन अपने घर में आसान तरीके से आप बना सकते हो। इस दूध से आप पनीर फाड़ सकते हो और अगर आप इसके अंदर दही डाल के बाहर रख दोगे तो इसे आप लस्सी भी बना के पी सकते हो। तो फ्रेंड, है ना ये मज़ेदार की रेसिपी। तो आप इसी तरह से सारा मक्खन निकाल के और इसी तरह से देखो कितना सारा ये हमारा मक्खन निकल के तैयार हो गया है एक लीटर दूध से। तो फ्रेंड, इसी तरह से फ्रेश आप घर में घी बनाए और मक्खन बनाए, खाने में बहुत ही ये स्वादिष्ट है। मार्केट से भी अच्छा घर में आप घी मक्खन बना सकते हो। तो फ्रेंड, इसी से हम आज घी भी बनाएंगे। तो अब इसे ले चलते हैं चूल्हे पे मक्खन को और इसी तरह से इसे पकाएंगे। इससे बहुत ही अच्छा घी भी बनके तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड, देख पा रहे होंगे ये दूध से आप पनीर फाड़ सकते हो।
ये जो हमारा दूध निकला है, इसके अंदर अगर आप दही डाल दोगे तो इसके अंदर आप लस्सी बना के इसे पी सकते हो। इसे हमने फ्रिज में रखा था दूध, जो मलाई निकाला था दूध से, ये ख़राब नहीं हुआ है। इसे हम पनीर भी फाड़ सकते हैं। तो इसका वीडियो लंबा हो जाएगा फ्रेंड्स, इसलिए हमने पनीर फाड़ते हुए नहीं दिखाया है। अब गैस को जलाकर घी को पका लेंगे। तो देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, ये हमने इतना घी को पका लिया है। तो पाँच से सात मिनट लगा है घी को पकने में। लगातार हमने इसी तरह से गैस का फ्लेम हाई करते हुए घी को पकाया हुआ है और ये हमारा घी पक के तैयार हो गया है। तो फ्रेंड, इसे जानने का तरीका यही है, जब इसके अंदर थोड़ा साउंड आने लगे तो समझो कि थोड़ा रेड होने लगता है कि हमारा ये घी पक के तैयार हो गया है। तो अब गैस का जो हम बंद कर लेंगे और घी को छान लेंगे। तो फ्रेंड्स, है ना ये आसान रेसिपी घी बनाने का, तो आप इसी तरह से घी को बना सकते हो। तो अब घी को हम छान लेते हैं। तो फ्रेंड, गर्मियों में इस तरह से घी निकालना, जब आप मक्खन को मारना तब इस ठंडा पानी का यूज़ करना, इससे आपका मक्खन अच्छी तरह से निकलेगा। तो फ्रेंड, इसी तरह से आप मक्खन निकालना दूध दूध के मलाई से और घी पकाना और कमेंट करके हमें ज़रूर बताना कि ये हमारे घी की रेसिपी आपको कैसी लगी। तो फ्रेंड, अगर घी की रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। फ्रेंड्स, और आपका प्यार और आपका साथ और आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। तो इसी तरह से आपके साथ हम नई रेसिपी के साथ मिलते रहेंगे हर एक दिन। तब तक के लिए बाय बाय।